Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की जो क्लास है वो canine distemper के ऊपर होने वाली है। बेसिकली आपको पता है कि canine distemper नाम की जो बीमारी है बड़ी ही फेमस एक बीमारी है जो कि dogs के अंदर होती ही होती है उसकी लाइफ टाइम के दौरान, अगर आपने उसकी केयर ना की हो तो। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो थ्योरेटिकल मोड पे होने वाली है, यानी आपको क्लियरली विजिबल होगा कि एक्चुअल में ये डेफिनेशन क्या है, क्या क्या वो सिम्टम नजर आते हैं और किस तरह हमें उसका ट्रीटमेंट करना है, कैसे हम उसको इलाज करवाएंगे। ठीक है, तो प्लीज आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना बिकॉज बहुत ही नॉलेजेबल है। और अगर आप एक वेटनरियन हो, एक वेटनरी स्टूडेंट हो, आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल प्रूफ होने वाली है। और अगर आप एक डॉग ओनर हो, आप अपने डॉग को प्यार करते हो, तो आपके लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल ये जो वीडियो है वो रहने वाली है। ठीक है, थ्योरेटिकल सारा चलेगा, तो प्लीज आप ध्यान से इस वीडियो को वॉच करना ताकि आपकी नॉलेज और भी ज़्यादा इंप्रूव हो जाए dogs को लेके और बेसिकली इस बीमारी को लेके। ऐसे ही हम और भी क्लासेस लेके आएंगे, लेकिन अभी इसको स्टार्ट करते हैं, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है तो ध्यान से रखना। सबसे पहले मैं canine distemper की बात करूं तो canine distemper ना यार एक ना एक हम बोल सकते हैं viral disease है। अब viral disease है, इसके बहुत सारे नाम होते हैं, इसको आप डिस्टेम्पर वायरस भी बोल सकते हो, ठीक है, canine distemper बोल सकते हो, ओल्ड डॉग एनसेफेलाइटिस बोल सकते हो, हार्ड पैड डिजीजेस भी बोल सकते हो। तो अगर मैं बात करता हूं इसकी डेफिनेशन की, तो इसकी डेफिनेशन क्या उभर के आती है, canine distemper is a highly contagious and potential fatal viral disease that affect dogs and other member of the Canidae family such as wolves, foxes and coyotes. इसका मतलब ये है कि ये जो डिजीज है बहुत ज़्यादा कॉन्टेजियस है, यानी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में फैलती है, डॉग टू डॉग ये फैलती है, ठीक है। और जो डॉग की जो फैमिली है, Canidae family है, जिसके अंदर बहुत सारे और भी एनिमल्स आते हैं, wolves हो गई, foxes हो गए, coyotes हो गए, तो उनके अंदर भी ये होती है, ठीक है। The virus attack the respiratory, gastrointestinal and nervous system. ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो वायरस है वो respiratory सिस्टम को अफेक्ट करता है, यानी जो सांस लेने वाला जो यंत्र होता है, हमारा तंत्र होता है, उसको अफेक्ट करता है, gastrointestinal पार्ट को इफेक्ट करेगा, नर्वस सिस्टम को भी इफेक्ट करेगा, यानी जो नर्व नर्व जो होती है हमारी, यानी जो मैसेजेस वगैरह जाते हैं कि जैसे आप सोच रहे हो कि अब मुझे ये हाथ हिलाना है, तो वो मैसेज जो जा रहा है वो हाथ हिलाने का ये है, ठीक है, तो उस नर्वस सिस्टम को भी इफेक्ट करेगी, जिसको हम सीएनएस भी बोलते हैं, ठीक है, सेरिब्रो नर्वस सिस्टम भी आप बोल सकते हो। तो बेसिकली ये भी बहुत बड़ा ही इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है डेफिनेशन के अंदर, ठीक है। अब बेसिकली इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर कुछ सिम्टम नजर आते हैं। Symptom such as fever, coughing, diarrhoea, vomiting and seizures. Seizures मतलब बॉडी के अंदर झटके आ जाना, ठीक है। There is a no specific treatment for canine distemper. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत लोगों के कमेंट थे कि सर इसका कोई ट्रीटमेंट है या नहीं है, तो प्लीज इसका कोई भी ऐसा ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन इसका सॉल्यूशन जरूर है। आगे वीडियो को एंड तक देखते रहो, मैं जरूर कंप्लीटली आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। And infected animal may require supportive care to the manage the symptoms, ठीक है। Vaccination is a most effective way to prevent the disease. भाई Vaccination बहुत ही इंपॉर्टेंट है अपने डॉग को बचाने के लिए इस बीमारी से, बिकॉज ये जो बीमारी है ना यार, वैक्सीनेशन से ही प्रिवेंट होगी, ठीक है। आप कितना मर्जी ट्रीटमेंट करवा लो, इसका कोई भी इलाज नहीं होने वाला जब तक आपने वैक्सीन इसकी नहीं करवाई है, तो तभी आपका जो डॉग है सेफ रहेगा, ठीक है। अब मैं बात करता हूं इसकी ईटियोलॉजी की। ईटियोलॉजी बेसिकली जिसको हम बोलते हैं रीजन, कि एक्चुअल में इसके पीछे रीजन क्या है भाई, ये क्यों होती है बीमारी, ठीक है। तो canine distemper is caused by virus known as canine distemper virus, जिसको हम CDV भी बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में। The virus is a member of the paramyxo family. ये एक पैरामिक्सो फैमिली का एक वायरस है, is closely related to the virus that causes the measles in the humans. जो ह्यूमंस के अंदर एक मीजल्स नाम का जो वायरस होता है उसी से ही रिजेंबल करता है ये canine distemper virus. The virus is spread through the air. ये जो वायरस है एयर के थ्रू स्प्रेड होता है, and it can also be spread through contact with an infected animal bodily fluids. यानी अगर एक इन्फेक्टेड डॉग है, उसकी बॉडी का किसी भी तरह का कोई फ्लूइड है वो इन्फेक्टेड है, अगर वो हेल्दी वन के कॉन्टैक्ट में आ रहा है तो वो जो हेल्दी जो डॉग है ना वो भी इन्फेक्टेड हो जाएगा इस बीमारी से, तो प्लीज ध्यान रखना, ठीक है। और साथ में ही ब्लड से अगर हो जाता है ट्रांसफ्यूजन तो भी हो सकता है, urine से एंड feces से भी। The virus can survive for long period of time in the environment. ये जो वायरस है environment के अंदर काफी टाइम तक सर्वाइव करता है। It can be contracted by dogs and other member of the Canidae family and that come into contact with contaminated surfaces और object. Basically कई बार हम सोचते हैं ना कि यार मेरा डॉग तो बाहर भी नहीं गया फिर भी उसको canine distemper virus हो गया। वो वायरस क्यों हुआ है? जब मेरे प्यारे दोस्तों आप बाहर घुमाने लेके जाते हो ना अपने डॉग को, कई बार अगर कोई इन्फेक्टेड डॉग वहां पे feces कर दे, यूरिनेशन कर दे, और अगर आपका डॉग हेल्दी जो डॉग है वो उसके अगर कॉन्टैक्ट में आ जाए तो आपके डॉग के अंदर भी ये जो canine distemper virus है वो आ जाएगा। बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। हम इसको नजरअंदाज कर देते हैं, हम ऐसे सोचते हैं कि हमारा जो डॉग वो खुश है, उसमें मुंह मार रहा है या वो उसके साथ खेल रहा है, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करवाना है। आपको हमेशा ही अपने डॉग को हटा के रखना है उससे। अगर आपका डॉग ऐसी हरकत करे तो आप, आपको उसकी जो लीश है वो एकदम से खींच लेनी है कि भाई तेरे को ये नहीं करना, आपको ऐसा उसको गाइड करना है, ठीक है। तो बेसिकली ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि अभी आपको स्क्रीन पे नजर आ गया, ठीक है। और आगे मैं बात करता हूं dogs that are not vaccinated are at higher risk of the contracting the disease. जो dogs वैक्सीन जिनको नहीं लगी है तो उनको काफी ज्यादा मात्रा में रिस्क रहता है इस बीमारी का, ठीक है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अब मैं बात करता हूं मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो है symptoms. Symptoms of canine distemper virus can be divided into the three main categories. First is respiratory symptom. Respiratory मतलब सांस लेने में जो हमारा जो यंत्र जो होता है, तंत्र जो होता है, उसको हम respiratory सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। These include coughing, इसमें coughing होती है, स्नीजिंग, स्नीजिंग मतलब छींकना, नेजल डिस्चार्ज होगा, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, सांस लेने में दिक्कत तो आएगी आएगी, ठीक है। gastrointestinal सिम्टम आते हैं। अब gastrointestinal मतलब पेट से रिगार्डिंग है, इंटेस्टाइन से जो हम बोलते हैं ना, आंतड़ियां जो हमारी होती हैं उनसे रिलेटेड है अब ये symptom. These include vomiting, diarrhoea and loss of appetite. इसके अंदर vomiting होती है आपके डॉग को, लॉस ऑफ एपेटाइट यानी एनोरेक्सिया हो जाएगा, मतलब उसको बिल्कुल भी खाना पीने की बिल्कुल ही नहीं सूझेगी, भूख ही नहीं लगेगी उसको, ठीक है।
और साथ में ही इसमें आपको न्यूरोलॉजिकल सिम्टम देखने को मिलते हैं, जिसमें seizures डेवलप होंगे, च्युइंगम फिट्स डेवलप होंगे, एपिलेप्सी डेवलप होगी, muscle twitching and behavioural changes such as aggression, depression और लिथर्जिक कंडीशन में भी आपका जो डॉग है वो चला जाएगा। उसको चलने फिरने में भी दिक्कत होगी, इमोबिलिटी में शो करेगा, यानी उसको चलने फिरने में काफी ज्यादा मात्रा में दिक्कत आएगी, माउथ से बहुत ज्यादा मात्रा में सलाइवा नजर आएगा, आपको टेम्परेचर कई बार नजर आ सकता है बट नॉर्मल वो रहता ही है। स्टार्टिंग में आपको लूज मोशन भी नजर आएंगे, पेट खराब नजर आएगा, पेट के अंदर एसिडिटी भी बनती हुई आपको नजर आएगी इस बीमारी के अंदर। तो बेसिक से ये सिम्टम थे। Some dogs may only show mild symptom or none at all, while other can develop the serious complication. कुछ dogs के अंदर निमोनिया भी हो जाता है, एनसिफेलाइटिस हो जाता है। तो मैंने बोला था ना ओल्ड डॉग एनसिफेलाइटिस या हार्ड पैट डिजीज। और एनसिफेलाइटिस का मतलब क्या होता है? इन्फ्लामेशन ऑफ द ब्रेन, यानी ब्रेन के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाना, और हार्ड पैट डिजीज को बोलते हैं। In addition infected dogs may have a fever, swollen lymph node and lose weight. इसमें आपके डॉग को fever भी देखने को मिलेगा और जो लिम्फ नोड जो होते हैं यहाँ पे पाए जाते हैं उसमें आपको स्वेलिंग नजर आएगी और साथ में ही बॉडी का जो वेट है बहुत ही ज्यादा मात्रा में कम हो जाएगा। It's important to note that these symptoms can be caused by other illnesses and only a veterinarian can confirm the diagnosis of the canine distemper virus by the laboratory test. तो बेसिकली आपको इस डिजीज का टेस्ट करवाना है। तो अब टेस्ट कौन सा टेस्ट होता है? वो होता है रैपिड टेस्ट। जैसे आप अपने वेटनेरियन से कांटेक्ट करोगे तो आपके वेटनरी डॉक्टर आपको जरूर सजेशन देंगे कि आपको ये टेस्ट करवाना है, जिससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि हाँ मेरे डॉग को canine distemper virus ही है। Because seizures के तो और भी बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, ठीक है, कोई स्पेशली यही नहीं होता। अब मेन इंपॉर्टेंट है transmission. Transmission of canine distemper virus can occur in several ways. सबसे पहले है airborne. The virus is primarily spread through the air and it can be contracted by dogs and other member of the Canidae family that come into contact with infected respiratory secretion such as coughing or a sneezing. तो बेसिकली एयरबोर्न होता है ये, ठीक है, coughing और स्नीजिंग देखने को मिलेगी। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट की अगर मैं बात करूं, the virus can also be spread through contact with infected animal bodily fluids such as blood, urine और feces. जैसा कि मैं पहले बता ही चुका हूं कि अगर एक हेल्दी डॉग किसी भी इन्फेक्टेड वन के कॉन्टैक्ट में आ रहा है और इस तरह से वो कोई भी उसका जो डिस्चार्ज है उसको लिक कर ले, उसको खा ले, किसी तरह से उसकी बॉडी के अंदर चला जाए तो वो इन्फेक्टेड हो जाएगा, तो वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट हो गया। कंटेमिनेटेड ऑब्जेक्ट मतलब जिसमें पहले से ही वो वायरस प्रेजेंट है और अगर आपका डॉग उस ऑब्जेक्ट को खा ले, निगल ले, लिक कर ले तो उसमें ऐसा होता है। The virus can survive for a long period of time in the environment and it can be contracted by the dogs and other member of the Canidae family that come into contact with the contaminated surface or object such as the bowls, bedding or the clothing. तो बेसिकली जब भी अगर किसी डॉग को canine distemper हो जाता है तो उसको आप सेग्रीगेट कर दीजिए, इंक्यूबेट कर दीजिए, बिल्कुल ही आपको उसको अलग रख देना है, ठीक है। यानी आपको हम बोल सकते हैं कि जैसे हम कोरोना में हुए थे ना, बिल्कुल ही सेग्रीगेट हो गए थे, वैसे ही आपको करना है इसको, ठीक है, क्वारंटाइन बेसिकली हम उसको बोल सकते हैं। Into contact with contaminated surface, तो आपको अपने डॉग को उससे कॉन्टैक्ट होने से जरूर बचाना है, ठीक है।
मदर टू पपीज, तो बेसिकली ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। जो canine distemper virus है वो मदर से पपीज में भी आ जाता है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। Puppies can be infected in utero during the birth और थ्रू द मदर मिल्क। तो बेसिकली यूट्रस, यहाँ पे ये यूटेरो जो वर्ड जो यूज किया गया है, आप इसको यूट्रो भी बोलते होगे, लेकिन मैं यूटेरो बोलता हूँ। यूट्रस का मतलब इंटरनल बॉडी पार्ट, जिसको आप गर्भाशय भी बोलते हो, मदर का जो होता है उसके अंदर जब पपी जो होते हैं, जब बन रहे होते हैं, उनकी डेवलपमेंट जो चल रही होती है, तो उस टाइम भी ये जो virus स्प्रेड कर सकता है ड्यूरिंग द बर्थ, बर्थ के टाइम भी हो सकता है और मदर मिल्क से भी फैल सकता है। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट ये जो पॉइंट रहने वाला है, ठीक है। It's important to note that virus can be transmitted to any unvaccinated dog regardless of breed, age or sex. Also, the virus can be spread to other species of Canidae family such as wolves, foxes and coyotes and can cause similar symptom and complication. Basically, ये जो एनिमल है इनके अंदर भी ऐसा देखने को मिला है कि canine distemper virus होता है इनके अंदर भी। बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है यार, मैंने बता दिया, तो इसलिए इसको बड़े ही ध्यान से आपने समझा, मैं ये भी मानता हूँ। अब मैं बात करता हूँ treatment की। तो treatment of canine distemper is primarily supportive and supportive and symptomatic. Basically हम बोल सकते हैं कि आपको एक सपोर्टिव थेरेपी अपने डॉग को प्रोवाइड करनी है, बिकॉज इसका कोई प्रॉपर जो treatment है ही नहीं। हमको सिम्टोमेटिक treatment करना पड़ेगा, जो भी सिम्टम दिख रहे हैं उसके अगेंस्ट हमको मेडिसिन देनी पड़ेंगी, ठीक है। वो आपके वेटनरी डॉक्टर, वेटनरी सर्जन जो होते हैं वही आपको एक अच्छा एक treatment सजेशन दे सकते हैं, ठीक है। तो as there is a no treatment for the virus, the main goal of the treatment is the manage the symptom and to provide the supportive care to the infected animal. The treatment may include hospitalization and isolation. मैंने जैसे बताया था ना, क्वारंटाइन कर देना सबसे पहले आपको। Infected dog should be hospitalized and kept in isolation to prevent the spread of the virus to other animal. Intensive care, dogs with severe symptoms may require intensive care such as oxygen therapy, IV fluids and anti-seizure medication. Antibiotic to help prevent secondary bacterial infections. Antibiotics दी जाती हैं। Nutritional support में to maintain the dog strength and to prevent the weight loss. Treatment of secondary condition such as pneumonia, encephalitis or hard pet disease. It's important to note that the recovery rate and prognosis of the disease can vary widely depending on the severity of the symptom, the overall health of the dog and the quality of the care provided. Some dogs may recover with no long-term consequences, while others may have permanent neurological damage or die from the diseases. Okay. It's also crucial to avoid the overcrowding of the dog's population and to keep them vaccinated. This will help to reduce the risk of infection and to control the spread of the disease. तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो मैंने आज आपको कंप्लीटली एक आर्टिकल जो समझाया है ये है canine distemper के ऊपर। होप सो आपको समझ में भी आ गया होगा। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, हमने काफ़ी टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने canine distemper का एक treatment सजेशन दिया था। तो वो जो treatment जो है वो स्पेशली जो वर्क करता है symptoms के ऊपर, ठीक है। आप एक बार उस वीडियो को जरूर वॉच कर लेना, आपकी जरूर हेल्प होगी। मैं डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन एक बात ध्यान रखनी है, कोई भी आप treatment दोगे अपने डॉग को तो प्लीज़ अपने वेटनरी डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से ही देना है। वो सिर्फ वीडियो जो है आपकी नॉलेज को इंप्रूव करने के लिए है, आपकी हेल्प करने के लिए है। अगर आपके नियर बाय में वेटनरी डॉक्टर अवेलेबल नहीं हो, होता, होता है तो हमको हमारे डॉग को मरता हुआ बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, उसकी हेल्प हमको ज़रूर करनी है। तो मैं आशा करूंगा आज जो मैंने एफर्ट्स इस वीडियो में लगाने की कोशिश की है आपके लिए बेनिफिशियल रहे होंगे। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. और अगर आप चाहते हो कि इसी तरह की और भी नॉलेजफुल वीडियोस आती रहें तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपके डॉग को canine distemper है तो इस वीडियो को देखना, शेयर करना आपका अधिकार है और आप जरूर इसे शेयर जरूर करोगे। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।